उदयपुर में आदमखोर को शूट एट साइट का ऑर्डर ऑर्डर दे दिया गया और लोगों की सुरक्षा को देखते हुए वन्यजीव अधिनियम 1972 की धारा 11 उपधारा के तहत ये फैसला लिया गया है। जारी आदेश में यह कहा गया है कि आदमखोर को मारने से पहले पहचान सुनिश्चित कर लिया जाए। आदमखोर पैंथर ने अब तक सात लोगों की जान ले ली है और जिससे इलाके में दहशत का माहौल है। पैंथर ने आज सुबह सातवां शिकार किया। उदयपुर में राठौड़ों का गुड़ा गाँव में लेपर्ड ने एक वृद्ध महिला को मौत के घाट उतार दिया। वहीं अब लेपर्ड को पकड़ने के लिए बड़ा ऑपरेशन शुरू किया गया है। प्रशासन और ग्रामीणों ने मिलकर लेपर्ड को पकड़ने की योजना बनाई है। जानकारी के मुताबिक हमले में मृतक वृद्धा के शव को उठाया नहीं गया है, ताकि लेपर्ड मृतक महिला के शव को लेने के लिए दोबारा आए और उसे पकड़ा जा सके। प्रशासन की योजना के मुताबिक एक तरफ से ग्रामीण, वन विभाग और पुलिस घेरा देकर लेपर्ड को भगाएँगे तो वहीं आर्मी की टीम पैंथर को पकड़ने का प्रयास करेगी। आपको बता दें कि वन विभाग और आर्मी के बीच मीटिंग के बाद यह ऑपरेशन शुरू हुआ है। बता दें कि Gogunda इलाके में पिछले 12 दिनों में सात लोग इस तरह अपनी जान गंवा चुके हैं। लगातार हो रहे इन हमलों के कारण पूरे इलाके में दहशत का माहौल है। उदयपुर जिले के Gogunda तहसील में लगातार पैंथर के मूवमेंट के बाद अब अलर्ट मोड पर काम किया जा रहा है। सुआतवों का गुड़ा में तेंदुए को पकड़ने के लिए 200 से 300 लोगों द्वारा अलग अलग टीमें बनाकर घेरा दिया जा रहा है। हमारे संवाददाता भी टीम के साथ तेंदुए की तलाश में पहुँचे तो उसी समय एक टीम को पैंथर का मूवमेंट दिखा। देखिए हमारी ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
उदयपुर के Gogunda तहसील में और झाड़ोल तहसील में आठ लोगों को मौत के घाट उतारने के बाद अब पैंथर के अंतिम समय की बारी है, क्योंकि वन विभाग, आर्मी, ग्रामीण और पुलिस सभी तरह से जुटे हुए हैं, पहाड़ियों पर चढ़कर पूरा घेराबंदी किए जा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि मंगलवार आज सुबह एक महिला की, वृद्ध महिला की पैंथर ने शिकार कर दिया, जो आठवां शिकार था उसका। उसके बाद में सतर्क हुई वन विभाग की टीम। कारण ये था कि महिला जो है जिसकी मौत हुई है उसको पैंथर ने खाया नहीं है, इस कारण से उसका जाल बनाकर शव को वहीं पर रखा हुआ है, ताकि संभावना जताई जा रही है कि पैंथर भूखा है, वह फिर से उस शव को लेने के, अपने शिकार को लेने के लिए आएगा और उसी के सामने वन विभाग की टीम, आर्मी की टीम तैनात है। तो यहाँ पर पैंथर का मूवमेंट दिखा है, जो आठ से दस टीमें बनी हुई है, उसमें से सामने पहा, वाली पहाड़ी पर जो टीम थी उसको पैंथर का मूवमेंट दिखा है, तो चारों तरफ फैल गए हैं। एक व्यक्ति वो सामने जा रहे हैं जो घेरा दे रहे हैं और दूसरे व्यक्ति एस एल आर जो पुलिस की राइफल है उसके साथ में पुलिस जवान वहाँ पर तैनात हैं और सब आसपास बढ़ रहे हैं, क्योंकि इस खाई के बीच में जो खाई दिख रही है इसी के बीच में पैंथर दिखा है अभी एक टीम को, जो घेरा देने का जो प्लानिंग बनाई थी वह पूरी तरह से सफलता प्राप्त करती हुई दिख रही है। पैंथर का मूवमेंट दिखने के बाद एक टीम को पैंथर का मूवमेंट दिखा, उसके बाद में टीम जो है पीछे आप देख सकते हैं एस एल आर के साथ में पुलिस जवान यहाँ पर तैनात है और जो ये पीछे खाई दिख रही है, इसी खाई में उसका मूवमेंट नज़र आया है। तो घास ज़्यादा और मानसून की वजह से हरियाली ज़्यादा होने के कारण दिखाई नहीं दे रहा है। तो टीमें जो है, प्रशासन, रेवेन्यू विभाग, पुलिस डिपार्टमेंट, आर्मी, सभी की सभी ग्रामीणों के साथ में है। 200 से 400 लोगों, 200 से 300 लोग टोटल ग्रामीण और अधिकारियों, कर्मचारियों के साथ मिलाकर पूरी तरह से घेरा दिए हुए हैं। अब पैंथर का जो है मूवमेंट उसी के ऊपर ट्रैक किया जा रहा है। विपिन सोलंकी, एनडीटीवी, Udaipur.
तो।